हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अबर चेनल टेस्टी टेस्टी बाइट, मैं हूँ शद्धा चोक से, आज हम मिलकर बनाएंगे रेस्टोरेंट स्टेल मिक्स वेज, इसे हम घर के हर छोटे और बड़े ओकेशन पे बनाना प्रिफर करते हैं, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर द्राए करें, और अपने फीडबेक मेरे साँ शेयर करें, तो चलिए मिक्स वेज की रेसिपी को शुरूर करते हैं, इसके लिए मैंने लिया है आठ से दस लैसन की कली, एक इंच मैंने लिया है अध्रक का तुगडा, चार बड़े साइज के मैंने लिया है टमाटर, एक मैंने लिया आधा आलू यह इस मिक्स वेज का सबसे इंपॉर्टेंट और सीक्रेट इंग्रीडियन्ट है इसे हम ग्रेवी में पीसेंगे इसे क्रेवी बहुती क्रीमी और स्मूध बनेगी आठ से दस मैंने लिया है काजू के तुकड़े मिक्स वेज की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं यहां मैंने लिया है एक कढ़ाई केस की फ्लेम को मैंने आन किया है और कढ़ाई को थोड़ा साहम गरम हो जाने देंगे इसमें डालेंगे वन टीस्पून बटर यहां में आपको सज़स्ट करूंगी कि आप बटर में ही बन आप यहां ऑईल का भी यूज कर सकते हैं अब हम पटर को मेल्ट हो जाने देंगे थोड़ा सा अब हम इसमें डालेंगे कटा हुआ लैसुन और अद्रग रफली चॉप किया हुआ प्यास डालेंगे काजू डाल देंगे इसमें सूखी हुए लाल मेर्ची डालेंगे और इस अब हम इसमें डालेंगे रफली चॉप किया हुआ टामाटर और इसको भी हमेच से मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें डालेंगे एक कप पानी और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसको कवर करके और लो फ्लेम पर टमाटर को सॉफ्ट होने तक पका लेंगे देखें दस से पंदरा मिनिट हो गए हैं अब हम चेक कर लेते हैं टमाटर हमारे सॉफ्ट हो गए हैं इसको मैंने बीच में कई बर जलाया था देखें हम के इसकी फ्लेम को आफ कर देंगे और इसको पूरी तरह से थंडा हो जाने देंगे उसी के बाद हम इसको ग्राइंड करेंगे तब तक हम देख लेते हैं हमें क्या-क्या सबजियां चाहिए यहां मैंने लिया है एक कप बोभी, 200 ग्राम मैंने लिया है पनीर, एक कप मैंने लिया है फ्रेंच मीन्स, आधा कप मैंने लिया है शिमला मिर्च, एक कप मैंने लिया है कटिवट, आलू, आधा कप मैंने लिय अब हम इसमें डाल देंगे आलू को हमें फ्राइ कर लेना है हम इसे चलाते हुए चार से पांच मिनित तक के लिए फ्राइ कर लेंगे हम इन सारी सब्जियों को लो फ्लेम पर ही फ्राइ कर रहे हैं देखें हमारे आलू फ्राइ हो गए है इसको हम निकाल लेंगे इसी तरह से हम सारी सब्जियों को फ्राइ कर लेंगे अब हम इसमें डालेंगे गोबी और गोबी भी हमको चार से पांच मिनिट के लिए इसी तरह से हम चलाते हुए फ्राइ कर लेंगे हमें सारी सब्जियों को कुल अब करूए दिखे गोभी भी आमरी फ्राइ हो गई है इसे भी हम निकाल लेंगे हम सारी सब्जीों को एक ही बाउल में निकाल लेंगे अब हम गाजर और वीन्स प्राइब कर लिए यह दूनों में एक साथ फ्राइ निख रही हूं इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर करके और 2-3 मिनिट के लिए फ्राइब कर लेंगे दिखी हे भी हमारे फ्राइब हो गए है इसे भी हम सेम बॉल में निकाल लेंगे अब हम लास्ट में डालेंगे पनीर, आप चाहें तो नान फ्राय भी डाल सकते हैं, बट मैं इसी तरह से फ्राई करके डालती हूँ, फ्राय भी, देखें, पनीर भी फ्राय हो गया है, इसको भी हम निकाल लेंगे, अब हम जो हमारी ग्रेवी बनाई थी, अब हम उसको अब हम इसको बन तुपनी हम और उसकी ब्री तुपनी नहीं आते हैं इसे जटें इसको भूंट लेंगे पानी का ईूज ग्राइब में नहीं नते ऐसी तरह से हम को प्वाand करेंगे ले इसे पिलिए आते हैं हम बैंड कर लेड ऊजयदेते अब हम इसमें डाल देंगे हरे मटर और शिमला मेट्ज इन दोनों को हम एक साथ फ्राय करेंगे इनको अच्छा से मिक्स कर लेंगे और हमें शिमला मेट्ज को हल्का सा सॉफ्ट कर लेना है इसको हम दो से तीन मिनिट ही पकाएंगे देखे शिमला मेट्च हमारे फ्राय हो गए है अब हम इसमें मसाला डाल देंगे एक टीस्पून डालेंगे धन्या पाउडर आधा टीस्पून डालेंगे जीरा पाउडर नमक डालेंगे स्वादनुसर आधा टीस्पून गरम मसाला डालेंगे गरम मसाला हमें इसी टाइम पर डाल दिया है इससे हमारी ग्रेवी बहुत ही अच्छी बनेगी और इसको भी हम कुछ सेकंड्स के लिए पका लेंगे हमें गेस की फ्लेम को एकदम रूलो रखना है अब हमने जो प्यूरी बनाई थी वह एड़ कर देंगे और थोड़ा सा इसमें मिक्स करके पानी डाल देंगे ग्रेवी को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे ग्रीता और पॉर्टी बनाई जो आएं तमिक्स करेंगे सीमर्ण लाल न भी िजाए घांकिता पानी मिक्स करेंगे लाल मिर्ची पॉडर ऑ हमारी अच्छे मिक्स कर लेंगे और इसको कूछ मिनिट्स के लिए ways जा जा लाल मिर्ची तो अच्छा लेंगे ज मिक्स हो जाका ए अब हम इसको कवर करके 10-15 मिनिट के लिए लोग फ्लेम पर पकाएंगे इसे तब तक पकाना है जब तक हमारी सब्जीया पक जाएं 10-10 बावा स्दियों चेक कर लेंगे साथ कषूरी मेथी मिक्स लेंगे और कसूरी मैथी के साथ भी हम इसे एक बर पका लेंगे अब उसमें कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और इसको भी हम अच्छा से मिक्स कर लेंगे ग्रेवी हमारी सबजी एकदम बन कर रेडी है गेस की फ्लेम को हम आफ कर देंगे और इसको कवर करके थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे जिससे कसूरी मैथी और धनिया का टेस्ट आजाए मिक्स वेज बन कर हमारी एकदम रेडी है अब हम इसको कवर कर कर छोड़ देंगे चलिए अब हम इसको सर्व कर लेतें आप इसे पराठे, पूरी, राइस किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं अब हम इसको एक धनिये से गानिश कर देंगे अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आईए तो मेरे चैनल को लाइक करें, सबस्क्राइब करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ शियर करें फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई बाई टेक केर